तमिल नाडु में निर्दलिये प्रत्याशी थुलम सरवानन ने जनता से ऐसे चुनावी वादे किये हैं जिसको सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे उन्होंने अपने वादों में एक मिनी हेलिकॉप्टर, हर घर के लिए एक करोड रुपए, शादियों के लिए सोने के गहने, तीन मंजला घर आपको बता दे कि निर्दलिये प्रत्याशी थुलम सरवानन की वादों की सूची में चांद की यात्रा भी शामिल है उनकी चुनावी वादों को सुनकर IPS ओफिसर अरुन बोथरा भी हैरान रहे गए हैं आपको बता दे कि थुलम सरवानन एक निर्दली उम्मीदवार है जो 6 अप्रेल को तमिल नाडू के मदुरे साउथ सीट निर्वाचन छेत्र से चुनाव लड़ रहे हैं उनके घोशना पत्र और उनके बाहरी वादों ने निश्चित रूप से उस निर्वाचन छेत्र में ध्यान आकर्शित किया है जहां 13 और उम्मीदवार है उम्मीदवार के चुनावी वादों को पढ़कर IPS ओफिसर अरुण बोत्रा ने लिखा है कि मुझे इस उम्मीदवार में एक अलग इस्तर की इमानदारी दिखती हैं बता दे कि 33 वर्षिये पत्रकार से उम्मीदवार बने थुलम सरवानन ने कहा है कि मेरा उद्देश राजनीती दलो द्वारा मुफ्त में फस्ते लोगों के खिलाप जागरुकता बढ़ाना है मैं चाहता हूँ कि वो अच्छे उम्मीदवार चुने जो साधारन और विनम्र हो हैरत की बाद तो ये है कि उनका चुनाव चिन भी एक कुडे दान है